सौ बात की एक बात, जब एक बार गलती करने पर इंसान माफी मांग ले तो उसे माफ कर देना चाहिए, लेकिन यही गलती अगर वह बार बार दोहराता है तो यह उसकी आदत समझ लेनी चाहिए। जी हां दोस्तों, आप सभी को इस बात से आज अवगत होना पड़ेगा कि जिसके साथ आपने अच्छा किया है, जिसके साथ अपने दिल का नाज रखा है, वही लोग आपसे अपनी पूरी दुश्मनी निभा रहे हैं। आप लोगों को पूरी तरह से बर्बाद करने के बारे में सोचते जा रहे हैं। आखिरकार आपके साथ ही ऐसा क्यों होता है? पूरी जानकारी आने वाले अगले तीन दिनों में आप लोगों को कुछ संकेत के द्वारा मिलने वाली है। तो हम आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि आज की इस जानकारी को नजरअंदाज करने की गलती बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि कुछ ऐसी सावधानियां हैं जो आप लोगों को पता होना बहुत ही आवश्यक है। कुछ ऐसे लोग हैं जो है तो आपके आसपास है, आपके सगे संबंधी, किंतु वह आप लोगों के लिए एक सर का दर्द बनकर रह गए हैं और आप लोगों के बारे में कुछ ना कुछ बुरा भला ही रहते रहते हैं। आखिरकार कौन है वह लोग और कौन सी ऐसी खास सावधानियां हैं जो आपको रखना बेहद जरूरी है। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अंत तक जुड़े रहने के लिए मिलने वाली है। तो हम आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि आज की इस जानकारी को नजरअंदाज करने की गलती बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि कुछ ऐसी सावधानियां हैं जो आप लोगों को पता होना बहुत ही आवश्यक है। कुछ ऐसे लोग हैं जो है तो आपके आसपास है, आपके सगे संबंधी, किंतु वह आप लोगों के लिए एक सर का दर्द बनकर रह गए हैं और आप लोगों के बारे में कुछ ना कुछ बुरा भला ही रहते रहते हैं। आखिरकार कौन है वह लोग और कौन सी ऐसी खास सावधानियां हैं जो आपको रखना बेहद जरूरी है। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा राधे राधे हमारे कासन को दूर करो अवश्य लिखिएगा, जिससे आप और आपके परिवारजनों के सारी पीड़ाएं बढ़ाएं। श्री कृष्णा हर ले तो चलिए दोस्तों, हरि का नाम लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आपके बहत्तर घंटे के महाराशिफल के बारे में। आपको यह समय डाल देना चाहिए। लगभग आठ से दस दिन के बाद आप किसी को भी उधर दे सकते हैं या फिर आप उधर ले सकते हैं। जी हां दोस्तों, अब आपको रुपए पैसे से संबंधित थोड़ा सा और ज्ञानवर्धक विचार बता देते हैं। दोस्तों, यदि आप इसे अपने दैनिक जीवन कल में उपयोग करेंगे तो तो आप यकीन मानिए कि आप अगर सौ खर्च करेंगे तो आपको हजार रुपए की आवक कहानी ना कहानी से निश्चित हो जाएगी। जी हां दोस्तों, आप यकीन मानिए कि रुपए पैसे एक ऊर्जा है। जैसे माता लक्ष्मी है, उनकी हम फोटो में पूजन तो करते ही हैं, लेकिन वे उनका वास्तविक स्वरूप नहीं है।
माता लक्ष्मी अल में एक ऊर्जा स्वरूप है। तो आप रुपए पैसे की ऊर्जा को यदि आकर्षित करना चाहते हैं और उसे हमेशा अपने पास रखना चाहते हैं तो आपको कुछ बटन का विशेष ख्याल रखना होगा। तो आपको क्या करना है, आप ध्यान से सुनिए। जब आप रुपए पैसे किसी को देते हैं या आप बाजार से कोई सामान खरीदने हैं, तो यदि आप कैश में रुपए दे रहे हैं तो आप रुपए का फोल्ड किया हुआ, जैसे आप नोट फोल्ड करते हैं तो उसका जो मुंडा हुआ हिस्सा है उसे आप दुकानदार की तरफ करें और नोट के जो खुला हुए दो चोर हैं वे अपनी ओर करके रखें और वैसे ही उसे नोट को दुकानदार को दे। अगर आप ज्यादा नोट भी दे रहे हैं तभी आप उन्हें ऐसे ही फोल्ड करके दें और फोल्ड वाला हिस्सा दुकानदार की तरफ हो और खुला हुए चोर आपकी तरफ मुंह करके हो। जी हाँ दोस्तों, तो पहले कम आपको यह करना है। दूसरा, आपको माहिमा यह अंक बोलना है सात। जी हाँ दोस्तों, ध्यान दीजिए, सात अंक। जी हाँ दोस्तों, आपको यह अंक बोलना है और बाद में यह बोलना है कि आप अनंत होकर मेरे पास वापस आना, आप अनंत होकर मेरे पास वापस आना। जी हाँ दोस्तों, तो पूरी भीम कुछ इस प्रकार रहेगी। ध्यान से सुन कि आपने रुपए का फोल्ड किया हुआ हिस्सा दुकानदार को दिया और मां ही मनी है, बोला कि सात सौ आठ, आप अनंत होकर मेरे पास वापस आना एक बार बोलेंगे, उतने से ही कम हो जाएगा दोस्तों। इस तरह आप जो धन की ऊर्जा है, रुपए पैसे की ऊर्जा है, उसे अपने पास ही कैद करके रख लेते हैं या यूं कहें कि अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं। अब यदि वह पैसा वापस रहा है आपकी तरफ से तो वह तुरंत ही जल्दी ही कई गुना बनकर आपके पास वापस भी आ जाएगा दोस्तों। यकीन मानिए कि आप छोटे छोटे प्रयोग से बड़े बड़े चमत्कारी बदलाव अपने जीवन काल में कर सकते हैं और आपको यह भी यकीन करना होगा दोस्तों कि यह सारे उपाय केवल आप नहीं कर रहे हैं। इस संसार में कई बड़े बड़े कामयाब लोग भी हैं जो कि छोटी छोटी उपाय अपने जीवन कल में करते रहते हैं। इसका प्रमाण यह है कि कुछ लोग अपने नाम की स्पेलिंग में एक तो अक्षर एक्स्ट्रा में जोड़ लेते हैं या फिर हटा लेते हैं, जैसे कि ऋतिक रोशन के नाम में आगे हाँ लगा हुआ है जबकि उसकी कोई आवश्यकता नहीं है, फिर भी उसने हाँ लगाया हुआ है। कई और भी उदाहरण हैं, आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगे। अभी यहां बताने का समय नहीं है, लेकिन यह तो केवल एक उदाहरण था जिससे आपको यह यकीन होगा कि उपाय केवल आप नहीं कर रहे हैं, उपाय संसार में और भी बड़े बड़े लोग कर रहे हैं और कामयाबी हासिल कर रहे हैं। जैसे अमिताभ बच्चन किसी होटल में तरंगे तो उनके रूम का नंबर नौ ही होगा। जी हाँ दोस्तों, आप यकीन करें ये बात बिल्कुल सच है और वे हमेशा अपनी उंगली में एक नीलम धारण करके रखते हैं। तो ये सब बातें बड़ी बड़ी लोग भी मानते हैं, तभी शायद वो बड़े बन जाते हैं। और कुछ लोग हैं जो इन बटन पर बिल्कुल यकीन नहीं करते हैं और हमेशा जीवन भर कष्ट पाते रहते हैं। क्योंकि दोस्तों यकीन मानिए कि हमारा जीवन ऊर्जाओं से संचालित होता है। भौतिक शरीर भी ऊर्जाओं से संचालित होता है। यदि आप इस शरीर को भजन ना दें, विश्राम ना दें, ऊर्जा का संचार इस शरीर में व्यवस्थित ना हो, तो यह शरीर भी कम करना बैंड कर देता है और बीमारियों से ग्रस्त हो जाता है। तो आपको यह बात बारीकी से समझनी है और इन्हें प्रयोग करना है।
चमत्कार निश्चित ही होंगे जी। हाँ दोस्तों, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इस समय आपको रुपए पैसे को लेकर सटक रहना है, यह तो बात बिल्कुल ही निश्चित हो गई है। दूसरा, आपको स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा सा सटक रहने की आवश्यकता है। आपको अपने कंकाल में व्यायाम, योग, प्राणायाम वगैरह को भी जगह देनी होगी दोस्तों, क्योंकि आपको अपने स्वास्थ्य को मजबूत रखना की भी आवश्यकता है। और आप जब रात में सोए अपने सिरहाने पानी का एक बर्तन रखकर अवश्य सोए। जी हां दोस्तों, इसे आपका मंगल मजबूत राहत है और आपका स्वास्थ्य भी मजबूत राहत है। तो यह हो गया आपका उपाय। आपके स्वास्थ्य को मजबूत करने के लिए बस छोटा सा उपाय है। यदि आप इसकी शक्ति को और बढ़ाना चाहते हैं तो आप हनुमान जी का पूजन करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, माथे पर लाल टीका लगाएं और लाल रुमाल अपनी जब में रखें। बस इतनी सी आपका मंगल मजबूत रहेगा, आपका मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य भी मजबूत रहेगा। जी हां दोस्तों, और आप हमारे खाने से कुछ दिन के लिए यानी कि लगभग 11 से 21 दोनों के लिए अपनी मध्यम उंगली में लोहे का एक छल्ला पहन लेने। इससे आपका राहु भी आपके पक्ष में हो जाएगा, जो कि अभी आपको थोड़ा बहुत परेशान करने में लगा हुआ है। इससे आपकी विचारधारा बिल्कुल शुद्ध हो जाएगी। खाने का मतलब यह है कि आपके मां में अपने आप ऐसे विचार आने लगेंगे जो आपकी और धन लक्ष्मी को आकर्षित करेंगे। चमत्कार रातों रात नहीं होते दोस्तों, ये तो आप भी जानते हैं, लेकिन धीरे धीरे विचारों में परिवर्तन कुछ इस प्रकार के होते हैं कि आपके हाथों से ऐसे कम होने लगता है कि रुपए पैसे आपकी ओर आकर्षित होने लगता है, लोग आपसे जुड़ने लगता है और आपकी ओर आकर्षित होकर आपके हर एक कार्य में आपकी मदद करने लगती हैं। जी हां दोस्तों, यदि आप छोटे छोटे उपाय करें तो यकीन मानिए आपके जीवन में बहुत बड़े बड़े बदलाव आ जाएंगे। जी हां दोस्तों, तो यह तो ग्रह गोचर के आधार पर थोड़ी बहुत हमने आपको जानकारी दे दी। अब हम आपको बताएंगे कि आपको वह कौन सा इंसान है जो बहुत परेशान कर रहा है, आपका जीना मुश्किल कर रखा है। उसे आप अपना दुश्मन भी कह सकते हैं। हालांकि आप मानसिक तौर पर या भावनात्मक तौर पर कुछ इस प्रकार के इंसान हैं कि आप किसी से कठोर दुश्मनी नहीं मानते हैं। आप करने के लिए भी बड़ा नहीं सोचती है। आप मां से बड़े ही प्रेमी और निक इंसान हैं, लेकिन लोगों का क्या करें, वे तो हमेशा आपके खिलाफ ही रहते हैं और आपके खिलाफ षड्यंत्र करते रहते हैं। तो अब आपको थोड़ा सा सटक होना है और कुछ ऐसी कम करने हैं जिससे कि आपकी कामयाबी में लोग बाधक ना बने। जी हां दोस्तों, तो हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे उपाय जिनको आप करेंगे तो आपका शत्रु का नस हमेशा के लिए हो जाएगा। दोस्तों याद रखिए, ना खाने का मतलब यहां पर कोई अनर्थ होना नहीं है। नस होने का मतलब यहां पर यह है कि उसके मां में आपके लिए शत्रुता का भाव समाप्त हो जाएगा और वह आपसे दूरी बना लगा।
अपने आप। जी हाँ दोस्तों, वह आपकी जीवन में कभी आड़े नहीं आएगा, आपके जीवन में रुकावट है, खड़ी नहीं करेगा। इन उपाय से किसी का अनर्थ नहीं होगा। इसके लिए आप बेफिक्र रहिए, किसी के लिए कुछ भी बड़ा नहीं होगा, बस आपका जीवन सरल हो जाएगा और वह इंसान आपके बड़े में सोचना छोड़कर किसी और चीजों को सोने लगेगा, कहानी और व्यस्त हो जाएगा। इसे ही शत्रु का विनाश करना कहते हैं। दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं वह मंत्र जिसे आप जब भी आपको बड़ा लगे, आपका मां खराब हो, आपको लगे कि आप परेशानियां में फंस चुके हैं, अब आपको कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप इस मंत्र का मां ही मां उच्चारण कर सकते हैं। आप किसी भी अवस्था में हो दोस्तों, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसके लिए आपको विशेष विधि विधान की कोई आवश्यकता नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यह सर्व बड़ा मुक्ति मंत्र है और बहुत शक्तिशाली है। सिर्फ 11 बार इसे जप करने से ही आप इसका प्रभाव महसूस करेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो मंत्र को ध्यान से सुन, आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर भी यह मंत्र दिखाई देगा। तो ध्यान से सुन मंत्र को। मंत्र कुछ इस प्रकार है: ओम नरसिंह ही तन्नु नरसिंह प्रचोदयात। मंत्र को एक बार फिर से सुनिए। संगीत नरसिंहाय बेगिनरी बाजरा ना खाए, धीमहि तन्नो नरसिंह प्रचोदयात। जी हाँ दोस्तों, मंत्र आपको मोबाइल की स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा। आप इसे कॉपी पेंसिल लेकर नोट कर लेने और आप इसे याद कर लेने। दो चार बार आप इसे भूलेंगे, आपको याद हो जाएगा। यह मंत्र इतना कठिन नहीं है, तो इससे आपका मां शांत होगा, आपकी हर एक मानसिक परेशानी दूर होगी और आपके अंदर आत्मविश्वास जागृत होगा। जी हां दोस्तों, अब आपको ध्यान से सुना है एक ऐसा महाशक्तिशाली उपाय जो आपकी किसी भी शत्रु से आपकी मुक्ति कर देगा, उसे शत्रु का ध्यान पलट देगा। वह आपकी ओर नहीं, फिर कहानी और विचारशील हो जाएगा। आपके बड़े में सूचना भूल ही जाएगा। इसे शत्रु का विनाश करना कहेंगे तो यह उपाय मां भद्रकाली को समर्पित है। दोस्तों, इस संसार में किसी भी बुरी शक्ति, बुरी संभावना और बुरे विचार को विपरीत पलटने की शक्ति केवल और केवल माता काली के पास है। ऐसा इसलिए क्योंकि मां काली स्वयं शक्ति का जागृत और प्रचंड स्वरूप, तो आप जब भी भयंकर आपदाओं में फंसेंगे तो आपको निकालने का कम माता काली ही करेंगे। तो यह उपाय भी माता भद्रकाली के लिए समर्पित है। दोस्तों, याद रखना कि माता काली और भद्रकाली में कोई अंतर नहीं है। जब माता को बहुत क्रोध आया तो वो बन गई प्रचंड विकराल रूप स्वरूप काली, और जब माता शांत हुई तो बन गई भद्रकाली है। एक ही ठीक है दोस्तों। तो अब आपको ध्यान से सुना है कि उपाय क्या है और कैसे करना है। दोस्तों, यह उपाय आपको अमावस्या की रात को करना है और यदि आप अमावस्या की रात को इसे नहीं कर सकते हैं तो आप किसी भी रविवार की रात को यह उपाय कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब ध्यान से सुन कि आपको करना क्या है।
है तो रात्रि को लगभग नौ बजे या दस बजे के आसपास आपको अपनी पूजा घर में बैठना है। दक्षिण दिशा की ओर मुख करके बैठना है। जी हाँ दोस्तों, कल कपड़े का आसन बनाना है और उसके ऊपर माता भद्रकाली की फोटो को स्थापित करना है और सच्चे मां से माता का आवाहन करते हुए माता का पूजन करना है। पूजन में हो सके तो लाल रंग या कल रंग के फूल चढ़ाई, लाल या कल रंग का ही प्रसाद चढ़ाई और पूजन करते समय माता के सामने एक नींबू अवश्य रखें। जी हाँ दोस्तों, ध्यान से सुना है, इस भीम को जब आपकी पूजा समाप्त हो जाए तो आपको उसे नींबू के ऊपर लाल रंग के सिंदूर से अपने शत्रु का नाम लिख लेना है। जी हाँ दोस्तों, लाल रंग से उसे शत्रु का नाम लिख लेना है और पूजा समाप्त होने के बाद आपको माता के सामने उसे नींबू को काट देना है। जी हाँ, यह बिल्कुल साधारण सी भीम है और इसके बाद आपको इस मंत्र की ग्यारह माला जप करना है। मंत्र आपकी वीडियो की स्क्रीन पर दिखाई देगा। मंत्र को ध्यान से सुन, क्रीम शत्रु नशनी क्रीम फैट। जी हाँ दोस्तों, मंत्र को एक बार फिर से ध्यान से सुनिए। क्रीम शत्रु नशनी क्रीम फैट। दोस्तों, इस मंत्र की आपको ग्यारह माला जप करनी है। बस आपकी पूजा समाप्त हो गई है, आपका प्रयोग पूर्ण हो चुका है। अब आपको इस प्रयोग के पूर्ण होने के बाद माता से मां ही मां अपने जीवन के बड़े में चर्चा करनी है, उन्हें अपनी परेशानियां बतानी है और जी इंसान के लिए आपने यह प्रयोग किया है उसे इंसान के बड़े में भी बता देना है। अब सारी जिम्मेदारी माता की हो गई। मां आपके लिए उसे इंसान की सोच विचारधारा सब पलट देंगे। जी हां दोस्तों, लेकिन हम आपसे फिर भी यह कहेंगे कि कोई इस उपाय को तभी करें जब आप पूरी तरह से आश्वस्त हो कि यह इंसान सचमुच में आपका प्रचंड शत्रु है, तो ही इस उपाय को करें। जी हां दोस्तों, किसी भी मामूली सी बात को लेकर इस उपाय को किसी के लिए ना करें। जी हां दोस्तों, क्योंकि एक बार आपने उपाय को कर दिया तो उपाय फिर वापस नहीं आएगा।